हिमाचल मेडिकल ऑफिसर एसोसिएशन ने दो टूक शब्दों में निर्णय लिया है कि स्वास्थ्य विभाग नेशनल हेल्थ मिशन के एमडी के आदेशों का पालन नहीं किया जाएगा और एमडीएनएचएम के पद को सीनियर अधिकारियों को दिया जाए ताकि पॉलिसी धरातल को ध्यान में रखकर बन सके, न कि फाइलों में दब कर रहने के लिए बने। हमीरपुर में आयोजित प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक में जेनरिक दवाइयों को लेकर भी प्रदेश सरकार और स्वास्थ्य विभाग से मांग की गई कि जेनरिक दवाइयों की क्वालिटी और प्राइस को कंट्रोल किया जाए। हिमाचल मेडिकल ऑफिसर एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर जीवानंद ने कहा कि प्रदेश के मेडिकल कॉलेजों में स्टाफ को लेकर भी प्रदेश सरकार अपने चहेतों को अंदर खाते भर्ती कर रही है। उन्होंने कहा कि पीजी पॉलिसी का लाभ हिमाचल को नहीं मिल रहा है। उन्होंने मांग करते हुए कहा कि सचिव प्रदेश सरकार को गुमराह करने में लगे हुए हैं, जिस कारण मेडिकल कॉलेजों में स्टाफ तैनाती के लिए ठीक से काम नहीं हो रहा है। प्रदेशाध्यक्ष जीवानंद ने कहा कि मेडिकल कॉलेज में भर्तियाँ रिज्यूम के नाम पर हो रही हैं, जो कि गलत है। उन्होंने कहा कि नियमों को दरकिनार करके मेडिकल कॉलेज में स्टाफ रखा जा रहा है, जिसका ऑफिसर एसोसिएशन विरोध करता है।
हार्ड और ये एरिया जो है डिक्लेयर कर दिए गए हैं तो यहाँ पॉलिसी भी पीजी पॉलिसी 90 परसेंट लोगों को पीजी पॉलिसी का फायदा मिलना चाहिए। और हिमाचल में जितने भी रूरल एरिया में लोग काम कर रहे हैं, उन सब लोगों को पीजी पॉलिसी में रिजर्वेशन देनी चाहिए और ये तुरंत जो है कैबिनेट में ये चीज़ आनी चाहिए। सेक्रेटरी लोग जो हैं, वो सरकार को गुमराह कर रहे हैं इस मामले में और यूपी प्रदेश कुछ और है और हिमाचल कुछ और है। तो हमारे जो बच्चे हैं, जैसे चंबा है और हिमाचल के जैसे मंडी में कुछ एरिया हैं, बगसैड है, करसोग है, बहुत टफ एरिया है जहाँ जाना मुश्किल है। तो जितने भी रूरल एरिया हैं, इसके लिए पॉलिसी के लिए हमने भी इसमें प्रयास किया एज ए डिप्टी डायरेक्टर, वहाँ हमने इसको सेक्रेटरी हेल्थ को भेजा था, लेकिन वो पिछले सात महीने से फाइलों में ही धूल चाट रही है। हमने कहा था कि आप सभी रूरल एरिया में सभी लोगों को इसका बेनिफिट दो ताकि हमारे जितने भी हॉस्पिटल खाली हैं वो सारे भर जाएं और पीजी के लिए भी सब लोग कम्पीट कम्पीट कर सकते हैं, सबको दस परसेंट बीस परसेंट मार्क्स मिल सकें। सरकार को हम भेज रही है और हम सरकार को रिक्वेस्ट भी भेज रहे हैं कि हमें तुरंत मिलने का मौका दिया जाए हम चीफ मिनिस्टर से, और जो नए हमारे चीफ मिनिस्टर, बहुत से चीफ मिनिस्टर हैं, और हम ये चाहते हैं कि वो हमारी एसोसिएशन को जल्दी बुलाए और वहाँ अफसरों को भी बुलाए और वहाँ इवन इस जेनरिक दवाई के लिए जो ड्रग के जो लोग हैं, जो केमिस्ट हैं, जो ड्रगिस्ट हैं, जो दवाई बनाते हैं, उनको भी बुलाया जाए और वहाँ बैठ के ये तय किया जाए कि हमको लोगों के भले के लिए क्या काम करना है। तो हम दोनों से, चीफ मिनिस्टर से भी और हेल्थ मिनिस्टर से भी रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें तुरंत वार्ता के लिए इसके बारे में बुलाया जाए।
वहीं एसोसिएशन के वरिष्ठ उप प्रधान डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा ने कहा कि मेडिकल कॉलेज के लिए भी योग्य प्रिंसिपलों को तैनात किया जाए ताकि मेडिकल कॉलेज का संचालन अच्छे तरीके से हो सके। उन्होंने कहा कि मेडिकल कॉलेज में प्रिंसिपल रेगुलर अधिकारियों को लगाया जाए। हिमाचल मेडिकल ऑफिसर एसोसिएशन की प्रदेश स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर जीवानंद के अलावा प्रदेश वरिष्ठ उपाध्यक्ष डॉक्टर पुष्पेंद्र वर्मा और प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य मौजूद रहे।
अब स्वास्थ्य विभाग में जो भी आदेश होंगे वो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज के द्वारा ही आएंगे, तभी वो मान्य होंगे। एनएचएम के एमडी की तरफ से किसी भी तरह के आदेशों का जो है वो पालन नहीं किया जाएगा। अगर वो डायरेक्ट आदेश देंगे, हमें आदेश जो है हमारे सर्वोच्च पदाधिकारी जो हैं हमारे डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज उनसे चाहिए और उनके थ्रू ही अगर कोई आदेश एमडीएनएचएम देना चाहते हैं तो वो डायरेक्टर के थ्रू ही वो नीचे कैडर को दिया जाना चाहिए। इस प्रस्ताव को पारित किया कि एमडीएनएचएम का पद जो है वो किसी सीनियर ज्वाइंट डायरेक्टर को दिया जाना चाहिए, जैसा कि बाकी प्रदेशों में भी है, ताकि जो पॉलिसीज हैं वो धरातल को ध्यान में रख के बनाई जाएं, ना कि दफ्तर में फाइलों में वो दब के रह जाएं। और साथ में ही एसोसिएशन ने इस इस चीज़ का कड़े शब्दों में विरोध किया, भर्त्सना की कि जो एनएचएम का जो ऑफिस है जो ढाई तीन लाख रुपए पर मंथ के हिसाब से किराए पे लिया गया है, जो कि जनता के गरीब जनता के पैसे की जो है वो एक आ, आ, क्या कहें उनको दुरुपयोग है, उसको बंद किया जाए और एनएचएम का ऑफिस जो है वो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज के ऑफिस में ही होना चाहिए, क्योंकि एनएचएम का जो पैसा है वो केंद्र सरकार द्वारा मरीजों की भलाई के लिए भेजा गया है, ना कि किराए की बिल्डिंगें लेके उस पर खर्च करने के लिए।